Welcome back to my channel. कैसे हो आप लोग? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। हम लोग बहुत बढ़िया हैं। और आज है सैटरडे और सैटरडे के दिन हम लोग यहाँ डेली सब्जी आ ही जाता है, क्योंकि इस दिन छुट्टी रहता है, वीकेंड चलता रहता है तो छुट्टी रहता है सबका, पार्थ का भी इनका भी। और सुबह सुबह हम लोग निकल जाते हैं, सब्जी आ जाते हैं, क्योंकि सुबह सुबह टाइम फ्रेश सब्जी मिलती है। और आज हम गोभी भी लेके आए हैं बहुत दिनों के बाद। मतलब गोभी जिस दिन फ्रेश लगता है ना उस दिन आता है। और आज सैटरडे था, सोचा था कि थोड़ा थोड़ा हर सब्जी ले ले ताकि खिचड़ी बनेगा, सब्जियां डाल के, जो सारी सब्जियां डाल के मटर वगैरह गोभी वगैरह डाल के बनता है ना तो अच्छा लगता है। और इस सीज़न में मटर आया बट खिचड़ी नहीं बना था। और साग वगैरह भी लिया, कटहल भी लिया, पत्ता गोभी, ग्रेप्स पार्थ को बहुत पसंद है तो ब्लैक ग्रेप्स और प्लस ग्रीन वाले ग्रेप्स भी आए थे। और गाजर भी आया था। गाजर तो आज का बहुत फ्रेश था, एकदम फ्रेश, पूछो नहीं। छोटे वाले बैंगन आए थे बट घर पे भी पहले से रखे हुए थे, हमें पता नहीं था, ये मंगा दिए थे एक दिन पहले का, और हम गए तो अच्छा अच्छा चूज करके लाए, क्योंकि बैंगन होता है छोटा वाला बैंगन या बड़ा वाला बैंगन, खुद से चूज करके लाओ तो ज़्यादा सही रहता है। और ये क्या करते हैं, ऑनलाइन मंगा देते हैं जिसमें से आधा बैंगन ख़राब ही निकलता है। तो मैं कभी भी बैंगन ऐसे नहीं खरीदती हूँ, बट मुझे पता नहीं था कि घर पे आया हुआ है। और पपाया वगैरह मटर वगैरह सारी सब्जियाँ आई हुई हैं, तो खाली कर कर के झोला और फ्रिज में कुछ सब्जियां ऐसे ही जो पेपर वाला होता है ना उसी में लपेट के रख देते हैं। इससे क्या होता है ज़्यादा दिन तक टिकता है, सूखता नहीं है जल्दी। और ना ही उसमें होता है ना, जैसे फ्रिज में रखो तो ठंडा की वजह से कुछ सब्जियों में लगता है पानी पानी सा हो गया है, तो वो भी नहीं होता। और गोभी वगैरह भी पेपर में करके ही रख देते हैं तो सही रहता है, मतलब काला काला नहीं होता या फिर सूखता नहीं है जल्दी, एकदम फ्रेश रहता है। दो तीन दिनों बाद भी बनाओ तो कोई दिक्कत नहीं होती है। और अभी हम मटर छिल रहे थे तो ये जा रहे थे तो बोला कि दस मिनट टाइम है, थोड़ा छिलवा दो ताकि जल्दी हो जाए।
क्या फ्रिज में रख दिया?
देखो।
लेकिन मम्मा अब बाबू नहीं खाएगा, बाबू खा चुका है, मम्मा अब खाएगी। अब मम्मा का केवल है स्ट्रॉबेरी।
नहीं।
हाँ।
मैं शाम को फिनिश करते फिर से बंद, फिर से फिर से नहीं रहता है।
नहीं, मम्मा का है सब, बाबू का खत्म हो गया।
तुम सारे खा लो, सारे।
भाग यहाँ से, कह रहे मेरे को कि सार्क खा लो तुम।
और अभी हम काट रहे हैं सारी की सारी सब्जियां, मटर वगैरह छिल लिया, गाजर, ये पहले का गाजर है तो थोड़ा सूखा सूखा सा है, तो सोचा सारी सब जो भी गाजर है सारे के सारे काट देते हैं, और जो फ्रेश वाले हैं वो खाने के लिए रहेंगे। सूख जाता है तो सब्जी वगैरह में डाल दो या फिर कुछ दाल वगैरह बनता है ना तो उसमें डाल देते हैं तो सही रहता है, ख़त्म भी हो जाता है, नहीं तो ऐसे डस्टबिन में ही जाता है, कोई खाता ही नहीं है। तो ये गाजर, आलू, शिमला मिर्च, टमाटर, बैंगन, गोभी, मटर डाल के खिचड़ी बनेगा। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं सब्जियां जल्दी जल्दी फटाफट काट के।
तो आज पतीले में खिचड़ी बनेगी, कुकर में नहीं बनेगी, सिंपल सा, बट पतीला वाला भी खिचड़ी बहुत टेस्टी लगता है, कुकर से भी ज़्यादा लगता है, मुझे ऐसा लगता है। तो थोड़ा सा तेल डाला, उसमें मैंने थोड़ा सा घी डाल दिया फ्लेवर के लिए, जीरे से तड़का लगाया, लहसुन और हरी मिर्ची डाल दिया और इसमें थोड़ा सा लौंग, थोड़ी सी इलायची, मतलब लौंग इलायची डाल दो ना थोड़ा टेस्ट अलग आता है और अच्छा लगता है। और एक तेज़ पत्ता डाल दिया मैंने और इससे थोड़ी देर भुनने के बाद, मतलब तड़क जाने के बाद इसमें प्याज डाल देंगे। तो मैंने प्याज ज़्यादा नहीं लिया है क्योंकि खिचड़ी में मुझे प्याज ज़्यादा पसंद नहीं है, तो एक प्याज लिया है मैंने जिसे स्लाइस में काट लिया है। और ये थोड़े से दालचीनी के टुकड़े और इलायची डाल दिया और इसे चलाते हुए हम थोड़ी देर भून लेंगे, जब तक प्याज थोड़े से सॉफ्ट सॉफ्ट ना हो जाए तब तक भून लेंगे इन्हें हम। और अभी इसमें डाल देना है थोड़ा सा जिंजर गार्लिक का पेस्ट। वैसे जिंजर गार्लिक का पेस्ट नहीं डालते, जिंजर ही डालते, बट जिंजर सोचा कि कौन कूचने जाएगा या काटने जाएगा, इससे अच्छा जिंजर गार्लिक का पेस्ट है वही डाल देते हैं, तो थोड़ा सा डाल दिया। और ये गई सारी की सारी सब्जियां जो हमने काटी थी, सब एक ही साथ डाल देंगे, बस प्याज को ही थोड़ा पहले भूनना ताकि ग्रेवी जैसा बन जाएगा भूनते भूनते सब्जियां। वैसे ज़्यादा भूनना नहीं हमें। और अब इसमें डाल देंगे हम टमाटर और इन सारी चीज़ों को बस थोड़ी देर भूनना है, पाँच मिनट या दस मिनट भूनना है। थोड़े से ट्रांसपेरेंट से दिखने लगेंगे ना, उसके बाद से हम इसे नहीं भूनेंगे। तो देखो ये थोड़ा थोड़ा सा भून गया है। अब इसमें क्या करेंगे हम, मसाले डाल देंगे सारे, हल्दी पाउडर, लाल मिर्ची पाउडर थोड़ा सा डालेंगे क्योंकि पार्थ को भी खाना है, और थोड़ा सा garam masala, थोड़ा सा जीरा पाउडर, बस अदर कुछ नहीं डालेंगे इसमें। वैसे खिचड़ी में ज़्यादा मसाला हम लोग डालते नहीं है, बट इतना सा डालोगे तो फ्लेवर थोड़ा अच्छा आता है और टेस्टी लगता है, मसाला मसालेदार खिचड़ी बन जाती है। तो इसे पकने देते हैं ढक के। और ये देखिए ये पक गए थे सब्जियां, मतलब हल्के हल्के से पके क्योंकि चावल और दाल के साथ भी पकना बाकी है। तो इसमें चावल और दाल धुल के अच्छे से रखा था मैंने, उसे डाल दिया थोड़ा सा पानी के साथ और इसे पकने देंगे हम एकदम अच्छे से। तो देखो ये पक गया है, खिचड़ी बन गया है। मैंने पानी फिर से डाला था दोबारा पकाने के लिए चावल और दाल को, और इसमें मैंने डाल दिया धनिया पत्ता। और कलर देखो कितना अच्छा, मतलब कलरफुल लग रहा है, ऑरेंज, ग्रीन, येलो, मतलब सारे कलर वाइट वगैरह सब दिख रहे हैं, गोभी वगैरह है। तो ये तैयार हो गया है। तो इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा इमली वाला पानी खट्टे के लिए, मतलब बट इसका फ्लेवर मुझे बहुत पसंद है। ये ऑप्शनल है, आप डालना चाहते हो तो डालो।
नहीं डालना चाहते हो आपकी मर्ज़ी। और इधर खिचड़ी के साथ पापड़ तो चाहिए ही चाहिए। तो रोस्ट कर रहे हैं क्योंकि ऑयल वाला खाना उतना हम लोग नहीं खाते हैं। और रोस्ट कर देते हैं ना तो सही भी रहता है। और ये बैंगन पकाने वाला है तो इस पर रखते हैं क्योंकि डायरेक्ट गैस पे कुछ भी नहीं बनाना चाहिए। कहते हैं सब कि सही नहीं होता है सेहत के लिए, तो इसलिए। और ये पापड़ सिका गया सारे लोगों के लिए, पार्थ के लिए, पार्थ के पापा के लिए और मेरे लिए भी। और लग गया हम लोगों का खाना खिचड़ी, पापड़ एंड आम का अचार, देसी वाला आम का अचार।
ये लग गया हम दोनों लोगों का खाना, ये उनका ये मेरा। अभी भी गर्म है।
जाओ खाओ।
खाओ खाओ, अच्छा लग रहा।
ठीक है, हम पापा आते तो खिलाते हैं, जाओ। जाओ।
तो खाना वगैरह हो गया हमारा। और ये लाए थे सुबह सुबह साग, सोचा कि तोड़ के रख देते हैं ताकि शाम को बनना हो तो शाम को बनेगा, कल बनना होगा तो कल बनेगा, तो तोड़ के फ्रिज में रख देंगे, उसके बाद से केवल धो के बनाना रहेगा। है बहुत सारा वैसे साग। क्या कर रहा है?
हमें बूस्ट खाना है।
बूस्ट?
हाँ, कटोरा में दे दो, कटोरा में।
ये कटोरा का होता है, पहले डांस करके दिखाओ तब।
वादीस कोला वादीस कोला डरी कोला रेडी कोला रेडी।
उधर साइड में। चल हो गया।
हाँ।
पापा पापा को बुलाओ, मम्मा का हाथ गंदा है, मम्मा साग तोड़ रही है ना।
नहीं तो नहीं तो
ठीक है, पापा को बुलाओ।
और अभी हम कढ़ाई में तेल डाल रहे हैं क्योंकि साग बनेगा। साग के लिए हमने डाला थोड़ा सा लहसुन, थोड़ा सा जीरा और हरी मिर्ची। सूख गई है हरी मिर्ची। आजकल मौसम इतना अजीब हो रहा है ना, कुछ भी हरा चीज़ बाहर रखो तो तुरंत सूख जा रही है। एक दो दिन पहले ही मिर्चा आया था और सूख गया इतना ही दिन में, लाल मिर्ची बन गया सूख के। और अभी हमने पतला पतला कटा हुआ बैंगन और आलू डाला। पतले आकार में इसलिए काटा है क्योंकि भाजा जैसा टेस्ट लगेगा और होता है ना क्रिस्पी क्रिस्पी सा बनेगा, अच्छा लगेगा, तो इसलिए पतला पतला दोनों एक ही आकार में काटा है मैंने। और इधर साग बन रहा है, सिंपल सा साग है, लहसुन और हरी मिर्ची से छौंक लगा हुआ। और इधर सब्जी बन रहा है, तो सब्जी लगभग भून गया है। इसमें अब हम डाल देंगे हल्दी पाउडर और नमक।
और नमक स्वाद अनुसार डालें, जितना आप खाना पसंद करते हो उसके हिसाब से। और इसमें कुछ नहीं जाएगा, टमाटर वमाटर भी नहीं जाएगा। मन करेगा तो लास्ट में धनिया पत्ता डालिए, नहीं मन कर रहा है तो ना डाले, कोई ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। और थोड़ा सा लाल मिर्ची पाउडर डाल दिया तीखा के लिए, क्योंकि थोड़ा सा हमें लगा कि तीखा उतना नहीं होगा, इसलिए आप चाहे तो डालें, नहीं तो ज़रूरत नहीं है, हरी मिर्ची से ही तीखा तीखा लगेगा। और इसे हम ढक के अच्छे से पकने देंगे जब तक कि थोड़े से आलू सॉफ्ट ना हो जाए। अभी क्या है कि बैंगन सॉफ्ट हो गया बट आलू सॉफ्ट नहीं हुआ है, तो इसे ढक के पकने देते हैं।
मैं फ़ोटो कहाँ खींच रहा तुम बनाओ तुम बनाओ।
तुम भी फ़ोटो
हाँ पाई खींचो।
मैं देखा तो फ़ोटो।
अरे मैं फ़ोटो नहीं खींच रहा बाबा, मैं वीडियो देख रहा साइलेंट करके।
मैं देख मेरे घर भी देखना है।
अरे नो पार्थ होमवर्क करो, नहीं तो फिर स्कूल में कल मैडम मारता ना। चलो जल्दी करो।
मेरे को मेरे को देखना।
कौन बोलता कभी?
भूला।
तो ठीक है जल्दी करो।
पहले पहले पाए खींचो।
हाँ
पहले पहले तंदुरुस्त करो।
हाँ नहीं ये गलत बन गया।
गलती भी है।
हाँ अच्छा से बनाओ, अच्छा से।
अच्छा
हम्म अब बनाओ, जल्दी बनाओ।
नीचे इसके नीचे।
हम्म हाँ आराम।
थोड़े से।
हाँ स्टॉप। हाँ गुड गुड गुड। हाँ अच्छा बन गया, डी बन गया। चलो यहाँ भी बना दो। गुड, नीचे बना दो।